आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखो यार, सिंपल सी बात है, मैं लेक्चर तब तक बनाता रहूंगा जब तक इन पे कार्रवाई नहीं होगी, मान के चलो, क्योंकि कुछ मुझे आए थे मैसेजेस, मैं तो आखिरी दम तक बनाऊंगा क्योंकि ये चीज़ें गलत हैं। Bangladesh में जो थोड़ा बहुत सेक्युलरिज्म बचा था वो ख़त्म। शाकिब अल हसन अभी पाकिस्तान टूर पे हैं, इतिहास रच दिया है उन्होंने, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान को हरा दिया टेस्ट मैच में। वापस आएंगे उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, क्योंकि किस पार्टी के थे ये देखना है। एक प्रिंसिपल, ढाका यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल डीन थे, कौन थे, उनको रिज़ाइन करना पड़ा क्योंकि आरोप यह था कि उनके ऊपर प्रेशर बनाया जा रहा था कि आप ये धार्मिक वर्स जो है रिसाइट करने की परमिशन, तो उन्होंने मना किया, रिजाइन देना पड़ा। और सबसे बड़ी बात यह है कि हिंदू बहुत बड़े खतरे में हैं। मोहम्मद यूनुस बहुत अच्छे आदमी है, नो डाउट, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं Bangladesh में जो खड़े हुए हैं हिंदुओं के साथ, लेकिन इस बात से नकारा नहीं जा सकता कि जो रियल पावर में है ना, they are against. धार्मिक कट्टरता वहां पे जन्म ले रही है। जो पाकिस्तान के हालात हैं उससे बदतर हालात Bangladesh के होंगे। हमारी वजह से Bangladesh बना, भारत की वजह से। अगर भारत नहीं होता तो वो टॉर्चर कभी रुकता नहीं। हमने इंटरवीन किया और आज वही देश जो है वो हमारे सामने खड़ा हुआ है। एबीटी के चीफ को उसने रिहा, रिहा किया। मैंने बोला कि Bangladesh भारत पे हमला करने वाला प्रॉक्सी वॉर छेड़ेगा, तो बहुत कमेंट बॉक्स में बोला गया, लेकिन मैंने कहा कि मुझे फ़र्क पड़ता ही नहीं है। और वो इंसान नहीं हूँ जो कमेंट से एकदम बहुत, मुझे you know I am totally chill. और सबसे बड़ी बात यह है कि ये चीज़ें हो रही हैं, गलत हो रही है। अब देखिए, एक और आपके सामने मैं चीज़ बताता हूँ। पचास टीचर्स ने रिज़ाइन दिया है, बात करेंगे इस पर, लेकिन थोड़ा सा आप मुझे वक्त दीजिए, बस एक मिनट लूँगा आपका। हमारा जो पॉर्न एडिक्शन ख़त्म करने का कोर्स है, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी जब आप लेवल थ्री तक पहुँचेंगे। आप अपने दिमाग को रिप्रोग्राम कर चुके होंगे, आप जो चाहेंगे वो हो जाएगा। ये आप अवेल कर सकते हैं, ऐप को डाउनलोड करें, वेबसाइट विजिट करें। नौ महीने की वैलिडिटी हंड्रेड डेज पे है। कॉम्बो लेते seventy five days plus hundred days, तो वो एक साल की वैलिडिटी है। ऐप को डाउनलोड करें और आपकी वैलिडिटी छः सितंबर से ही काउंट होगी। सिर्फ पाँच सौ रुपये का कोर्स है। आप देखिए, ज़्यादा वक्त बचा नहीं है। छः सितंबर से क्लास शुरू होगी, तो कोर्स को अवेल करें, बहुत ज़्यादा आपको फायदा होगा। तो ये जो आप तस्वीर देख रहे हो, ये Bangladesh टीचर्स की है। आपको बता दूं कि जो एक करोड़ तीस लाख के करीब हिंदू वहां पे रह रहे हैं और उनके ऊपर खतरा बहुत बड़ा यह मंडरा रहा है कि जो माइनॉरिटीज हैं उनके ऊपर हमले थम नहीं रहे हैं और कोई कुछ नहीं कर पा रहा है। भारत के खिलाफ एक प्रॉपर प्रोपागेंडा चलाया जा रहा है नफरत का। फ्लड्स आए भारत की वजह से, हमने क्या किया? फ्लड प्लेन में हो तुम भाई, वो आते ही रहते हैं।
तो सारी चीजें अब भारत में मड़ी जाएँगी। चिकन नेक कॉरिडोर एक्सपैंड करने की बात हो रही थी, कर लो अब एक्सपैंड। जमात और बीएनपी मिलके बेड़ा गर्क करने वाले हैं, कोई बचेगा नहीं। Bangladesh is on its way to collapse. कितने दिनों तक चल पाएगा ये देखना पड़ेगा। इकोनॉमिक आर्थिक हालात उनके खराब और बदतर होंगे। शेख हसीना ने गलती की, बहुत बड़ी गलती की, भयानक उन्होंने हिंसा करी जब यहां पे प्रोटेस्ट हुए, नहीं करनी चाहिए थी, चीजें संभाल सकती थी, नहीं हुआ। अब हुआ यह है कि 50 हिंदू एजुकेटर्स जो Bangladesh में बहुत सालों से अपनी सेवाएं दे रहे थे, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, नामी गिरामी यूनिवर्सिटी में, उनको रिजाइन करवाया गया है, किया नहीं करवाया गया है। They are forced to resign. और ये जो आंकड़ा है ये और ज्यादा हो सकता है, ये तो न्यूज में चीजें आ रही हैं, क्या क्या पर्दे के पीछे हो रहा है आपको नहीं पता, कितनी ब्रूटैलिटी हो रही है, कितने लोगों के ऊपर, कितनी औरतों के ऊपर अत्याचार, यू डोंट नो, कोई बचाने वाला नहीं वहां पे। शुक्ला रानी हलदार जो कि प्रिंसिपल बकरगंज गवर्नमेंट कॉलेज जो कि बारिशाल में है, तो Bangladesh डेली जो न्यूज़पेपर है बता रहे हैं 29 अगस्त को भीड़ घुस गई, आप समझिए भीड़ घुस गई और बोला कि रिजाइन करो। उनके पास और कोई चारा नहीं था। ब्लैंक पेपर पे उन्होंने साइन किया और डेट लिखी नीचे, आप समझ रहे हो, 29 अगस्त। 18 अगस्त को 50 स्टूडेंट्स आजिमपुर सरकारी गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल और कॉलेज में गीतांजलि बरुआ जो कि वहां के प्रिंसिपल हैं, उनको घेर लिया और बोला कि रिजाइन करिए। उनके साथ assistant head teacher Gautam Chandra Paul और physical education teacher Shahnaza Akhtar, उनको भी रिजाइन करना पड़ा। ये बता रही हैं कि उनको 18 अगस्त से पहले मुझे उनको, मतलब उन्होंने ये नहीं बोला था कि रिजाइन करो, लेकिन वो मेरे ऑफिस में आए, मुझे ह्यूमिलिएट किया। आप समझ रहे हो ना, आप मॉडस ऑपरेंडी समझिए। भीड़ लेके जाओ 100-200 लोगों को, ऑलरेडी लोग डर, डर जाएंगे, रिजाइन करवाओ, ह्यूमिलिएट करो, नहीं हो तो मारो पीटो, कुछ भी करके, बट इनको यहां से हटाओ। ये मॉडस ऑपरेंडी और ये कितना भयावह है। आप सोचिए आप अकेले हो, 100-200 लोग आपको घेर लें और सब आपको मारने पे उतारू हो, जरा एक बार सोच के देखिएगा, कल्पना करके देखिएगा, हालत खराब हो जाती है, हवा टाइट हो जाती है। और ऐसे बहुत सारे वीडियो सर्कुलेट हो रहे हैं। संजय कुमार मुखर्जी जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस, काबी नजरुल यूनिवर्सिटी में, वो बताते हैं कि मुझे जबरदस्ती रिजाइन करवाया गया, मैं प्रॉक्टर था, हेड ऑफ डिपार्टमेंट था। इस समय हम बहुत डरे हुए हैं और हम वल्नरेबल हैं, हमको कभी हमारे पर कोई भी हमला कर सकता है। Bangladesh छात्र परिषद जो स्टूडेंट विंग है, हिंदू बुद्धिस्ट क्रिश्चियन परिषद, उन्होंने बोला कि ये एक्शन बहुत ही गलत है। और इन्होंने देखिए एक प्रोटेस्ट तो शुरू हो रहा है, ऐसा नहीं है। जो यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन एक पूरी काउंसिल है उनकी, तो वो एक प्रोटेस्ट तो कर रहे हैं कि ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होगा। लेकिन आप ये मान के चलिए कि दिक्कत है। अब जो एग्जाइल्ड Bangladesh ऑथर तस्लीमा नसरीन, उन्होंने वही बोला कि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो बड़ा बोला जाता है कि स्टूडेंट जो है वो रेवोल्यूशन लेके आएंगे, ये रेवोल्यूशन है इनका, है ना, ये सब बकवास है, ये इनका रेवोल्यूशन है, ये इनकी क्रांति है। अगर आप लेनिन की तरह बनो ना, सबको सही ट्रीटमेंट दो ना, आप क्रांति क्यों लाते हो? आप क्रांति इसलिए लाते हो क्योंकि एक अच्छा भविष्य हो, अच्छा वर्तमान हो, आप लोगों को उनके राइट्स देना चाहते हो। लेकिन यहां क्या हो रहा है, कट्टरता फैलती जा रही है और कोई कुछ नहीं बोल रहा। मोहम्मद यूनुस चौरासी साल के कुछ नहीं बोलेंगे, वो बोल भी नहीं सकते, उनकी चलने वाली नहीं है। वो तो खाली एक था कि बैठा दो भैया यहाँ पे, इनको काबिज कर दो, तो ये हो रहा है। जब तक, जब तक जमात बीएनपी पिक्चर से नहीं जाएंगे तब तक चीजें बदलेंगी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान की बैकिंग है डायरेक्ट, चाइना की बैकिंग है, वो उनके, वो देश के लिए सोच ही नहीं रहे हैं। स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट शुड टेक ओवर, लेकिन स्टूडेंट्स भी क्या ही कर रहे हैं। नाहिद इस्लाम ने सीधा अगेन भारत, भारत के खिलाफ जहर उगला उन्होंने, उसने अब वही बता रहे हैं कि टीचर्स को जबरदस्ती रिजाइन करवाया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, हरास किया जा रहा है। जो अहमदी मुस्लिम हैं, जो जेन जी है, जो बच्चे 18, 20 साल, 21 साल, 22 साल के ये लड़के ये मार रहे हैं, है ना। मजार दरगाह जो सूफी मुस्लिम से उनको खत्म किया जा रहा है इस्लामिक टेररिस्ट द्वारा, और यूनिस कुछ नहीं कर रही है। तस्लीमा नसरीन ने ट्वीट किया है, ये सब हो रहा है Bangladesh में। बता रहा हूं कि अगर आपको नर्क देखना है इस समय Bangladesh चले जाइए, बहुत बुरे हालात हैं। कब तक चलेगा वी डोंट नो, लेकिन एक चीज पक्की है कि इस समय अभी ये तो खाली शुरुआत है, अभी और चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो Bangladesh पाकिस्तान की राह पे चल चुका है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you so much.